नमस्कार। बुद्धि, फाइनेंस और मैनेजमेंट के कारक ग्रह बुध जो है वो 26 मई से लेकर के 3 जून तक जो है वह जा रहे हैं अपनी स्वयं की राशि मिथुन में। तो प्रिय दर्शकों, मैं आपको बताऊंगा कि इस बुध का राशि परिवर्तन का किस किस क्षेत्र के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा। क्या बुध का यह स्वयं का मात्र 9 दिनों के लिए राशि परिवर्तन मनुष्य के जीवन में कम समय में कुछ बड़ा बदलाव लाने वाला है। साथ में मैं आपको यह भी बता दूंगा कि मेष लग्न से लेकर के मीन लग्न और राशि वाले मात्र 9 दिनों के लिए स्व राशि का बुध आपको कम समय में क्या-क्या प्रदान कर देगा, ये विशेष कार्यक्रम को लेकर के मैं आपके समक्ष प्रस्तुत हुआ हूं। प्रिय दर्शकों, बुध जो है ये बिजनेस, फाइनेंस, मैनेजमेंट के कारक होते हैं। साथ में जो भी मनुष्य अपने जीवन में कला से रिलेटेड, वाणी से रिलेटेड, लेक्चररशिप से रिलेटेड, इसके अलावा वक्ता या प्रवक्ता से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों में होते हैं, इसके स्वामी बुध होते हैं। हम लोग के शरीर में यूरिन से रिलेटेड, किडनी से रिलेटेड, पाचन शक्ति से रिलेटेड, नसों की समस्या से रिलेटेड और साथ में जो है मानसिक चेतना से रिलेटेड जितने भी कारक तत्व प्रभाव को अधिनिष्ठ कोई करता है तो एकमात्र बुध ही करता है। यही नहीं, जो भी व्यक्ति अपने जीवन में बुद्धि के साथ, वाणी के साथ एक बहुत ही महत्वपूर्ण कर्म क्षेत्रों पे हर चीजों को निर्धारित करता है, इसके भी सीधे कारक बुध होते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं प्रिय दर्शकों, 26 मई से लेकर के 3 जून के मध्य में, यानी सिर्फ 9 दिनों के लिए बुध अपनी स्वयं की राशि मिथुन में जा रहा है। इसके अलावा बुध रहेगा 0 डिग्री का, रहेगा मृग नक्षत्र में। मृग नक्षत्र के स्वामी कौन है? मंगल। लेकिन बुध किस राशि में जा रहा है? मिथुन राशि में। मिथुन राशि के स्वामी कौन होते हैं? बुध होते हैं। यानी ज्योतिष शास्त्र क्या कहता है, कोई भी ग्रह जब अपनी स्वयं की राशि में रहता है तो प्रबल रहता है, परंतु बुध की डिग्री जो है वो थोड़ा निश्चित तौर पे कम है। महत्वपूर्ण यहाँ पे एक बात यह भी समझने वाली है कि बुध जो है मिथुन राशि में रहेगा तो 2 जून तक उसके साथ मंगल भी रहेंगे और बुध के ऊपर बृहस्पति की दृष्टि भी रहेगी पांचवी। तो क्या वाकई में ये 9 दिनों में लाभकारी फल है? बिल्कुल। जो भी क्षेत्र मैंने बताया है उन सभी क्षेत्रों में बुध निश्चित तौर पर सफलता के रास्तों को खोलेगा, हेल्थ संबंधित स्थितियों को ठीक करेगा। परंतु एक दो महत्वपूर्ण चीजों को समझना चाहिए। प्रिय दर्शकों देखिए, बुध जो है बुद्धि के साथ वाणी के भी कारक होते हैं। मंगल क्या है? अहंकार के सीधे कारक होते हैं। आपके पास बुद्धि ना हो तो आप धन नहीं कमा सकते हैं, लेकिन आपके पास शारीरिक क्षमता भी ना हो तो आप किसी भी बड़े संस्थान से लेकर के किसी भी बड़े कर्म क्षेत्रों में एक अच्छा पद नहीं प्राप्त कर सकते हैं। जब भी बुध और मंगल साथ में बैठते हैं तो निश्चित तौर पे बुध जो है मंगल की स्थिति की बात करूंगा तो बुध जो है मंगल को समगृह मानता है। बुध को यह बात पता है कि सिर्फ ज्ञान और बुद्धि से हर चीज प्राप्त नहीं होता है, कभी-कभी पराक्रम की भी आवश्यकता पड़ती है। लेकिन मंगल जो है वो बुध को सीधा शत्रु मानता है, क्योंकि मंगल का कहना है कि जहां पे ताकत हो वहां पे कोई जरूरी नहीं है कि बुद्धि का ही प्रयोग हो, लेकिन निश्चित तौर पे एक दूसरे के दोनों पूरक हैं। तो जब ये दोनों निश्चित तौर पे 3 जून तक साथ में रहेंगे, हालांकि 2 जून तक साथ में रहेंगे, तो सभी लग्न और राशि वाले आपको अचानक सफलता के रास्ते खुल जाएंगे, धन की स्थितियों में बढ़ोतरी होने लगेंगे, बुद्धि में कुशाग्रता के साथ पराक्रम आने लगेगा। लेकिन कुछ चीजों पे आपको ध्यान देना पड़ेगा। क्या-क्या ध्यान देना पड़ेगा? सबसे पहला, आपको क्रोध पे नियंत्रण रखना है। जहां आप बुद्धि का प्रयोग कर रहे हैं वहां आप क्रोध करने लगिएगा तो निश्चित तौर पे काम बिगड़ जाएंगे। ये बुध और मंगल की युति के कारण होता है। हमेशा एक महत्वपूर्ण तथ्यों पे फोकस करके रखिएगा, ताकि बुध जो है युवराज है और थोड़ा आपके अंदर पराक्रम भी आएगा, क्योंकि बुध तो दोगला ग्रह है, इसको पता है कि हम जिस राशि के अनुसार या जिस ग्रह के साथ बैठेंगे उसके फल को अधनिष्ठ कर लेंगे। तो आपको क्या करना है कि बुद्धि को एक स्टेट जगह पे फोकस करके रखना है और ये थोड़ी आपको पराक्रमी की ओर लेकर के जाएगा, यानी बुद्धि, पराक्रम, हल्का क्रोध और साथ में धन की प्रवृत्ति के साथ वाणी का एक ऐसा संयम बनेगा कि आप उचित लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि बुध जो है नाजायज रिश्तों की ओर भी भेजने का प्रयास करता है और साथ में जो है बड़बोलवा भी बनाता है, इन दो चीजों पे आप नियंत्रण कर लीजिएगा और देखिएगा कि कितना जबरदस्त बुध जो है आपको 9 दिनों में ही सारे रुके हुए काम को पूर्ण कर देने वाला रहेगा। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि मात्र 9 दिनों के लिए मेष लग्न से लेकर के मीन लग्न और राशि वाले आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। यह वीडियो लग्न पे आधारित है, आपको अपना लग्न पता है तो आप लग्न के अनुसार इस जानकारी को देखिएगा। अगर आपको अपना लग्न नहीं पता है तत्पश्चात आप चंद्र राशि या नाम राशि के अनुसार इस जानकारी को देख सकते हैं। सबसे पहले मैं प्रारंभ करूंगा मेष लगन। मेष लगन वाले बुध जब स्व राशि में प्रवेश करेंगे 26 तारीख से 3 जून तक, तो आपको पराक्रमी बनाएगा। उच्च प्रकार के लोगों से संपर्क स्थापित होने की कंडीशन पे आप आ जाएंगे। भाग्य आपका निश्चित तौर पे साथ देने वाला रहेगा। कर्ज और शत्रु जो आपके ऊपर हावी हैं वह निश्चित तौर पे दबेंगे। प्रेम संबंध में सफलता के साथ प्रॉपर्टी विवाद की समस्याओं को अचानक सॉल्व कर देगा। आप कहीं प्रॉपर्टी लेना चाहते थे, मन जगह मन चाहा जगह पे प्रॉपर्टी नहीं मिल पा रहा था, खुद आपको सामने वाला ऑफर कर देगा। माता के स्वास्थ्य में सुधार के साथ में जो है प्रेम विवाह से रिलेटेड कुछ अच्छे रिश्ते भी बन जाएंगे। बड़े लोन वगैरह लेना चाहते हैं तो वह भी मिल जाएगा। पिता से तालमेल के साथ कर्म क्षेत्रों में विशेष सफलता के रास्तों को खोलने वाला रहेगा।
कोई सीनियर आपको बहुत ज़्यादा टॉर्चर कर रहा था या आपके महत्व को कोई वैल्यू ही नहीं दे रहा था, आपके तजुर्बों का कोई ज्ञात ही नहीं कर पा रहा था कि आपको इस लेवल तक नॉलेज हो सकता है, तो निश्चित तौर पे स्व राशि का बुध जो है अपने सीनियर को अपने बातों पे आप कन्विंस कर पाएंगे और इसके अलावा जो है आप अपनी बातों से एक बहुत ही अच्छा कार्यक्रम को सेटअप कर पाएंगे और समाज के सामने आपके नाम होने की प्रवृत्ति की गारंटी हंड्रेड परसेंट सत्यापित होगी। फिर भी आप चाहते हैं कि बुध के फल को बहुत ही अच्छा बनाना, तो आप सिर्फ बहुत ही आसान है, प्रत्येक दिन गणेश जी को दूब की घास अवश्य चढ़ा दीजिएगा। वृषभ लगन वाले, जब बुध अपनी स्वयं की राशि में मात्र नौ दिनों के लिए आ रहे हैं और आपकी कुंडली के ये धनेश स्थिति में उत्पन्न हो जाएंगे, यानी धन की प्रवृत्ति को बढ़ाने वाला रहेगा। पंचमेश धनेश हो जाएगा तो अचानक लॉटरी, सट्टा, शेयर मार्केट में बड़ा लाभ देखने को मिलेगा। संतान के फ्यूचर को लेकर के जो परेशान थे वह समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी। आय में बढ़ोतरी के साथ आपको अचानक कोई नौकरी में परिवर्तन के योग बनेंगे। आप अपने सीनियर से कोई बड़ा काम करवाना चाहते हैं, उस स्थितियों में आप बचेंगे। आप किसी को पसंद करते हैं, प्रपोज करेंगे, सामने वाला एक्सेप्ट भी करेगा। विवाह के लिए बहुत ही अच्छे रिश्ते आएंगे। ससुराल पक्ष में सुधार के साथ में बैंक बैलेंस में वृद्धि होगा। कहते हैं ना कि भगवान जो है सबको पहचानते हैं, उनके घर में देर है अंधेर नहीं है। तो निश्चित तौर पे जो है बुरे से बुरे वक्त में भी अचानक इतने पैसे आ जाएंगे मात्र नौ दिन के अंदर कि आप महत्वपूर्ण कर्म क्षेत्रों को लाभ की स्थितियां बनाने वाले रहेंगे। इसके अलावा जो है पिता की तरक्की के भी रास्ते बहुत अच्छे खुलेंगे। संतान कंसीव होने से रिलेटेड कुछ गुड न्यूज मिल जाएगा। महत्वपूर्ण तथ्यों पे कहीं आपके पैसे फंसे हुए थे या नौकरी में टर्मिनेशन हो चुका था या नौकरी से रिलेटेड ज्वाइनिंग डेट वगैरह नहीं मिल रहा था, तो हो सकता है ज्वाइनिंग डेट वगैरह मिलने की संभावनाएं बन जाए और निश्चित तौर पे स्थितियों में बहुत हद तक सुधार की परिस्थिति देखने को मिलेंगी। फिर भी आप चाहते हैं कि बुध के फल को बहुत ही अच्छा बनाना, प्रत्येक दिन प्रातःकाल सिर्फ आपको एक हरी इलायची का सेवन कर लेना है, इतना ही आपके पूरे दिन के हाल को बहुत ही बेहतर बना देगा। वृषभ लगन वाले। मिथुन लगन वाले, जब बुध अपनी स्वयं की राशि में छब्बीस से तीन जून के मध्य में आ रहे मात्र नौ दिनों के लिए, तो भद्र नामक राजयोग की स्थिति भी उत्पन्न कर रहा है। यानी ये बुध का अपनी राशि में आना आपको कुशाग्र प्रवृत्ति के साथ अपने लक्ष्य को किस प्रकार से लोगों के सामने प्रेजेंट करना है यह भी ज्ञान प्रदान करने वाला रहेगा। यानी निश्चित तौर पे आपको समाज में सम्मान मिलेगा। आप अपने अच्छे अच्छे जो भी निर्णय और डिसीजन लिए थे जो अधूरा छूट चुका था उसको पूर्ण करने की स्थितियों में आ जाइएगा। आपके माता पिता से तालमेल में सुधार हो जाएंगे। आपको माता से धन संबंधित लाभ के साथ अचानक प्रॉपर्टी के योग भी नौ दिनों के अंदर बनता है। उच्च शिक्षा में बढ़ोतरी के रास्ते खुलेंगे।
दाम्पत्य जीवन में कलह की स्थितियां जो उत्पन्न हो रही थी वह ठीक हो जाएंगी। आपसी पति पत्नी के मध्य में प्रेम निश्चित तौर पे स्पष्ट तौर पे दिखेगा। पार्टनरशिपिंग से रिलेटेड व्यवसाय का लाभ मिलेगा। शत्रु आपके सामने स्वतः ही जो है दूर चले जाएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात, नौकरी में टर्मिनेशन हो रहा था या आपको लग रहा था अब तो मेरी नौकरी खतरे में, अब तो मेरी नौकरी चली जाएगी, आप इस मुसीबत से बचेंगे नहीं। उल्टा हो सकता है कि अपने सुख सुविधाओं हेतु कुछ महत्वपूर्ण गैजेट्स वगैरह में भी आप पैसे लगा दें। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि बुध, भद्र योग जो है आपके जीवन में एक लक्ष्य की प्राप्ति की ओर ले जाने का ज्ञान प्रदान करेगा। जीवन में मुझे किस ओर जाना है, खुद ही आप मोटिवेट होकर के उस लाइन में जाने का प्रयास करेंगे और एक अच्छे लक्ष्य की प्राप्ति करेंगे। फिर भी चाहते हैं कि बुध के फल को बहुत ही अच्छा बनाना, तो आप 26 मई से लेकर के 3 जून तक ओम बुध बुद्धाय नमः मंत्र का सीधा जाप करिए प्रातःकाल 51 बार, और आपको किसी भी चीज़ों की कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। कर्क लगन वाले, अगर आपके लिए बात करूं बुध का अपनी राशि में जाना, तो कोई भी ग्रह जब अपनी राशि में जाता है तो लाभकारी ही होता है। और ये 9 दिनों के लिए द्वादश स्थिति में जा रहे हैं, तो जो भी आपके पुराने पेंडिंग केस मुकदमा की स्थितियां थी वो ऑटोमेटिकली धीरे धीरे समाप्त होने के कगार पे आ जाएगा। क्योंकि हो सकता है कोर्ट कचहरी कोविड के कारण बंद है, तो लेकिन अगर आपके ऊपर किसी ने केस किया है और आप बहुत दिनों से प्रयास कर रहे हैं कि किसी तरह भी कॉम्प्रोमाइज कर ले, तो कॉम्प्रोमाइज की स्थितियों से आपको यह निकाल देने वाला रहेगा। आप कर्ज लेना चाहते हैं तो निश्चित तौर पे कर्ज आपको मिल जाएगा। शत्रु भी आपसे स्वतः ही दूर हो जाएंगे। पिता की तरक्की के विशेष रास्ते खुलेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह रहेगा कि प्रेम संबंध में सुधार के साथ जो है हो सकता है कि विवाह भी आपके उससे सेट भी हो जाए और परिवार के लोग मान भी जाए। मात्र 9 दिनों के लिए यह बुध का राशि परिवर्तन आपको विशेष पराक्रमी बनाने वाला रहेगा। छोटे भाई बहनों के साथ रिश्तेदारों के पास भी कुछ पैसे फंसे हुए आपके निकल जाएंगे। घरेलू विवाद की समस्याओं से निश्चित तौर पे आप निकल जाइएगा। कोई भी पेपर जो कानूनी काम से रिलेटेड था, इन सभी प्रकार की समस्याओं से आप बच जाइएगा। मतलब ये कहीं ना तो कहीं बुध का राशि परिवर्तन आपके जीवन को मात्र 9 दिनों में परिवर्तित करने के लिए आ रहा है। फिर भी आप चाहते हैं कि बुध के फल को बहुत ही अच्छा बनाना, तो आप 26 मई से लेकर के 3 जून तक कंटिन्यू जो है दुर्गा जी को जो है आपको सौंफ का भोग लगा देना है। सिंह लगन सिंह राशि वाले, अगर आपकी बात करना चाहूं 26 तारीख से 3 जून के मध्य में, तो निश्चित तौर पे यह बुध का राशि परिवर्तन राजयोग से कम नहीं है। एक तो आय स्थान में कोई भी ग्रह अशुभ फलदायी होता नहीं है। दूसरी महत्वपूर्ण बात, जब ये आय स्थान में बैठ रहा है तो आय को तो बढ़ाने वाला रहेगा, यानी आपके आय को बढ़ाएगा। आपको जानकारी होनी चाहिए सिंह लगन वाले कि आपकी कुंडली में बुध आय और धन के कारक होते हैं। मतलब आपके प्रेम संबंध में जो पुराने से पहले से खराब चल रहे थे उसमें सुधार आ जाएंगे। पराक्रमी बनिएगा। लोगों को जवाब नहीं दे पा रहे थे और लोग इसका नाजायज फायदा उठा रहे थे उठा रहे थे, इस प्रकार की समस्याओं से आप बच जाइएगा। दांतों की समस्याओं, गले की समस्याओं से आपको और पेट की समस्याओं से सीधे सुधार मिलने की कंडीशन उत्पन्न हो जाएंगी। बैंक बैलेंस में वृद्धि होगा। बाहर जाकर के आप कोई काम कर सकते हैं। व्यापार और नौकरी में कुछ बड़ा परिवर्तन करने का प्रयास करिएगा। एनर्जेटिक फील कीजिएगा। मानसिक बुद्धिहीन जो हो रही थी उससे बाहर निकलिएगा।
नए रिसर्च की ओर आपका ध्यान चला जाएगा। संतान की तरक्की की ओर रास्ते अच्छे खुल जाएंगे। संतान कंसीव होने से रिलेटेड कुछ गुड न्यूज मिल सकता है और प्रेम संबंध में इतने अच्छे सुधार होंगे कि प्रेम से विवाह के योग को कोई नहीं रोक सकता है, सामने वाला पर्सन मान भी जाएगा। यह बुध का स्व राशि में मात्र 9 दिनों के लिए पिता और बड़े भाई बहनों से तालमेल में साथ में छोटे भाई बहनों से भी सुधार कर देगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपके फैमिली वाले कुछ बातों को आपके समझेंगे और रिस्पेक्ट भी करेंगे और उसी कर्म क्षेत्रों की ओर आगे बढ़ेंगे। लेकिन हो सकता है कि कोई प्रॉपर्टी या वाहन अचानक आपके जीवन में आ जाए। फिर भी आप चाहते हैं कि बुध के फल को बहुत ही बढ़िया बनाना, तो आप 26 तारीख से लेकर के 3 जून के मध्य में सिर्फ जो है दुर्गा चालीसा का पाठ कर लीजिए। कन्या लगन वाले, मात्र 9 दिनों के लिए बुध का यह राशि परिवर्तन कर्म क्षेत्र में आपका घटित होगा। और कर्म क्षेत्र में जब भी कोई ग्रह अपनी राशि स्व राशि का हो तो पंच महापुरुष में से एक योग बनता है और आपकी कुंडली में भद्र नामक राजयोग की सीधी उत्पत्ति हो रही है। अतः यह बुध का स्व राशि में मात्र 9 दिनों के लिए जाना, जितने दिनों के भी नौकरी या व्यवसाय रुके पड़े थे चल पड़ेंगे। माता का स्वास्थ्य में सुधार देखने को मिलेगा। सीनियर आपके कर्म क्षेत्रों का सराहना करेंगे और पदोन्नति प्रमोशन के विशेष कुछ न तो कुछ जुगाड़ की ओर आपके प्रेरित हो जाएंगे। आपके अंदर ज्ञान और बुद्धि इस लेवल का बढ़ेगा कि जीवन में मुझे किस प्रकार से अपने एक उचित लक्ष्य को प्राप्त करना है, किस प्रकार से रिसर्च करना है, मेरे जिंदगी की क्या कमी है, मुझे सम्मान क्यों नहीं मिल रहा था। ये 9 दिनों में अपने जिंदगी के बड़े बड़े फैसलों को आप ले लेने वाले रहिएगा। इसके अलावा जो है बहुत दिनों से नौकरी या व्यवसाय नहीं लग रहा था तो वह लग जाएंगे, पेंडिंग जॉब भी लग जाएगा। प्रेम संबंध में सुधार की स्थितियां में विशेष योग देखने को मिलेंगे। आप किसी बड़े संस्था में काम करते हैं या गवर्नमेंट से रिलेटेड किसी प्रकार का कोई ठेका का काम करते हैं और आपको उतना महत्व और वैल्यू ही नहीं मिल रहा था जितना आप अपने जीवन में ईमानदार हैं, ऑनेस्ट हैं, सबको लेकर के चलते हैं। यह बुध का मात्र 9 दिनों का राशि परिवर्तन अचानक तरक्की के रास्तों को खोलने वाला रहेगा। बैंक बैलेंस में वृद्धि के साथ आपके पिता आपके क्षेत्रों, कर्म क्षेत्रों में सपोर्ट कर देंगे, आपकी माता भी कर्म क्षेत्रों में आपको सपोर्ट कर देंगी। प्रॉपर्टी विवाद की समस्याएं में बातचीत हो जाएगा, ऑलमोस्ट कंप्लीट भी हो जाएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या रहेगा कि इस बुध का राशि परिवर्तन में जो है निश्चित तौर पे आप अपने जीवन में एक बड़े लक्ष्य की प्राप्ति की ओर जाने वाले हैं। मतलब जो भी होगा अचानक होगा, लेकिन बहुत ही सटीकता और ऊपर वाले की कृपा से बहुत ही बढ़िया होने वाला रहेगा। फिर भी आप चाहते हैं कि इस बुध के फल को बहुत ही अच्छा बनाना कन्या लगन वाले, तो सबसे पहला पिता और सीनियर से मतभेद नहीं करना है। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, गणेश चालीसा का पाठ कर लीजिए आप 3 जून तक। तुला लगन वाले, अगर आपकी बात करो बुध राशि परिवर्तन का, तो यह भाग्य स्थितियों में घटित होगा और भद्र नामक राज्यों को उत्पत्ति भी कर देगा, जो बहुत ही शुभ और लाभकारी योग रहेगा। यह बुध का भाग्य स्थान में मात्र 9 दिनों के लिए 3 जून तक 26 तारीख से लेकर के आपको प्रमोशन पदोन्नति के रास्तों को खोलने वाला रहेगा।
मुझे पता है कि कर्ज से परेशानियां चल रही हैं, मुझे पता है कि ससुराल पक्ष से और सीनियर से मतभेद के साथ में जो है कहीं ना तो कहीं रोग में बहुत ज़्यादा पैसे खर्च हो रहे हैं। तो आपके तुला लगन वाले इस प्रकार की समस्याओं से सर्वप्रथम आप बाहर निकल जाइएगा। कर्म हर इंसान करता है, कुछ को लोग कम करते हैं, कुछ लोग ज़्यादा करते हैं, लेकिन एक ही क्षेत्र में कोई बहुत ऊपर होता है, कोई नॉर्मल होता है, क्योंकि उसका ड्यू टू भाग्य साथ देता है। ये नौ दिनों में आपका सरकारी कामकाज के रिलेटेड भाग्य साथ दे देगा। छोटे भाई बहनों से रिश्तों में जो खराबियां चल रही थी उसमें भाग्य साथ दे देगा। प्रॉपर्टी विवाद से रिलेटेड समस्याएं भी आपकी दूर हो जाएंगी, उसमें भी भाग्य साथ दे देगा। संतान की तरक्की के साथ में जो है आपके जीवन में विदेश यात्रा फ्यूचर में जाने से रिलेटेड, या हो सकता है कोविड में भी कहीं हो सकता है अन्य कंट्री में अगर जाने की स्थितियां चल रही हैं एक दूसरे से, तो अचानक विदेश जाने का गुड न्यूज मिल सकता है। यानी आपके तो बल्ले बल्ले दिखते हैं तुला लगन वाले। हालांकि यह बुध का मात्र नौ दिनों का राशि परिवर्तन आपको बहुत उचित लक्ष्य की ओर लेकर के जाएगा और मैं चाहता भी हूँ कि आप आगे बढ़िए, क्योंकि निश्चित तौर पे आपके पास हर चीज़ प्राप्त आपके संघर्ष और आपके मेहनत से होता है। फिर भी चाहते हैं कि इसके फल को बहुत ही अच्छा बनाना, तो प्रत्येक दिन हरी इलायची जो है आप गणेश जी को जो है भोग लगाइए तीन जून तक। वृश्चिक लगन वाले, बुध जब अपनी स्वयं की राशि में आ रहे हैं 26 तारीख से 3 जून तक, तो अष्टमी स्थितियों में रहेंगे। ये बहुत ही लाभकारी और किस्मतकारी आपके लिए फल होने वाला है। ऐसा क्यों होने वाला है, मैं इस आपको यह जानकारी आपको प्रदान कर दूं। ऐसा इसलिए होने वाला है कि कोई भी ग्रह जब अपनी राशि में हो और कहीं भी कुंडली में बैठ जाए तो शुभ फलदायी होता है। वृश्चिक लगन में तो इससे बुध कारक नहीं होते हैं, लेकिन क्योंकि अपनी स्वयं की राशि में आ रहे हैं तो आपके लिए लाभकारी फल देगा। केस मुकदमा से रिलेटेड समस्याओं को दूर कर देगा। पति पत्नी के मध्य में विवाद चल रहा था, शक की भावनाएं चल रही थी, दो के बीच में तीसरे के आने से पूरी स्थितियां खराब चल रही थी और आप सोच रहे थे कि अब मेरे से कुछ नहीं होगा। मन में सुसाइड से लेकर के घृणा की स्थितियां जो उत्पन्न हो चुकी थी, यह बुध का राशि परिवर्तन मात्र नौ दिनों के लिए इतना एनर्जेटिव से भर देगा, इस सभी प्रकार की समस्याओं से आपको निकाल देगा कि अब आप अपने जीवन में किस प्रकार से आगे बढ़ सकते, इस ज्ञान की प्रवृत्ति को अपने अंदर निहित कर लीजिएगा। इसके अलावा जो है यह बुध का मात्र नौ दिनों का राशि परिवर्तन आय स्थान के भावेश होते हैं, मतलब अधिपति होते हैं, विदेश यात्राओं के रास्तों को खोलेगा। अचानक फंसे हुए सारे पैसे आपके निकल जाएंगे। आत्मविश्वासी फील करिएगा। पेट और पैरों की समस्याओं से मुक्ति के साथ में जो है प्रेम संबंध में सुधार की स्थितियां उत्पन्न हो जाएंगी, क्योंकि सीधे इनकी दृष्टि द्वितीय स्थान पे है। बैंक बैलेंस में वृद्धि होगा। कुछ वाद विवाद पारिवारिक हो सकता है, लेकिन आप अगर वही बात करिएगा जो आपको एक जीवन में सफलता के रास्तों की ओर लेकर के जाएगा। मतलब यह बुध का राशि परिवर्तन अत्यधिक लाभ और शुभकारी होगा। वृश्चिक लगन वाले फिर भी चाहते हैं कि इसके फल को बहुत ही बढ़िया बनाना, तो आप जो है कंटिन्यू जो है तीन जून तक हनुमान चालीसा का पाठ कर लीजिए।
धनु लगन वाले, जब बुध का मात्र नौ दिनों का राशि परिवर्तन हो रहा है तो आपकी कुंडली में सप्तम स्थान में बुध विराजमान होकर के भद्र नामक राज्यों की स्थिति को उत्पन्न कर देंगे। दया भावना अबर जाएगा तेल लेने, क्योंकि आपको पता है कि बुध आपको प्रबलता देने वाला रहेगा। यानी हर बार क्या होता था, मेहनत करा करा करके लोग पैसे नहीं देते थे, हर चीज आपसे सीख करके यूज कर लेते थे आपको, और बाद में आपकी बदनामी भी दूसरे जगह पे करते थे। क्यों? क्योंकि आप दूसरों पे विश्वास करते हैं। यही आपके जीवन का सबसे बड़ा गुनाह है। लेकिन अगर बुध अपनी राशि का आ रहा है तो सबसे पहले पति पत्नी के मध्य में प्यार को जागृत करेगा, पेट की समस्याओं से, यूरिन से रिलेटेड समस्याओं से बचाने वाला रहेगा। लग्न पे दृष्टि कुशाग्र बुद्धि प्रदान करेगा। सीनियर को आप बोल करके बताइएगा कि मेरा ये कर्तव्य है, मैंने इसको किया है, मेरा ये हक है और मुझे प्रमोशन चाहिए। बहुत दिनों से बैठे हुए थे, नौकरी नहीं लग रही थी, नौकरी लग जाएंगे। पार्टनर टॉर्चर पे टॉर्चर किए जा रहा है, नाजायज फायदे आपके उठा रहे हैं, क्योंकि आप जो है उस पर विश्वास करके बहुत कुछ त्याग दिए। लेकिन इस बार आप बोलिएगा, और अगर आप चाहते हैं कि पार्टनर चेंज करना तो एक अच्छा फाइनेंसर भी मिल जाएगा। इसके अलावा जो है यह बुध का राशि परिवर्तन पिता की तरक्की के रास्तों को खोल देगा। सरकारी कामकाज में सम्मान मिल जाएंगे। अचानक पदोन्नति प्रमोशन के साथ पॉलिटिक्स में एक अच्छा पद मिल सकता है। और आप चाहते हैं कि नौकरी में परिवर्तन करूं तो यह बुध का राशि परिवर्तन मात्र नौ दिनों के लिए एक अच्छा नौकरी में बड़ा प्रमोशन और पदोन्नति के योग को बढ़ाने वाला रहेगा। फिर भी आप चाहते हैं कि बुध के फल को बहुत ही अच्छा बनाना, बहुत ही इजी उपाय बताता हूं। प्रत्येक दिन गणेश जी को जो है मिश्री और लाल बादाम के दानों को मिला करके भोग लगाइए, प्रातः का स्वतः ही सेवन करिए तीन जून तक। मकर लगन वाले, जो मात्र नौ दिनों के लिए बुध का राशि परिवर्तन आपके कुंडली के षष्ठ भाव में घटित होगा। एक तो कोई भी राशि में उसके स्वयं के स्वामी बैठे होते हैं तो शुभ और लाभकारी हो जाते हैं, और छठे भाव के तो ऐसे भी बुध कारक प्रभाव वाले होते हैं। मकर लगन में तो बुध ऐसे भी भाग्य के कारक होते हैं। कर्ज की मुक्ति कराएगा। दिल से दुखी हैं, क्या मेरे से कुछ हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, कि मैं लाइफ को ऐसा ही बर्बाद करूं, यह डिप्रेशन से बुध मात्र नौ दिनों में निकालेगा। मैंने जिंदगी में क्या गलती किया है, मुझे किस और जाना है, क्योंकि सपोर्ट तो मेरे को है नहीं किसी का, तो मुझे किस तरीके से उस चीज़ों को समझना है, कैलकुलेशन करना है, रिसर्च करना है, इस क्षेत्रों में आपको विशेष तरक्की के रास्ते को खोलने वाला रहेगा। कर्ज की मुक्ति भी हो जाएगी। शत्रु ब्याज के कारण डैमेज कर रहे थे, आप रिप्लाई नहीं कर रहे थे, लगता था कि उससे किस प्रकार से मिले, मुंह पे जवाब देने वाले रहिएगा और बोलिएगा, कुछ न तो कुछ अच्छे रास्ते खुलने वाले हैं, प्रतीक्षा करो। नहीं बोलना भी जीवन में एक बहुत परेशानी का कारण बनता है। इसके अलावा बुध जो है प्रेम संबंध में सुधार, लॉटरी सट्टा का लाभ और संतान की तरक्की के रास्तों को खोल सकता है। सबसे महत्वपूर्ण बात, यह बुध का राशि परिवर्तन आपके सीनियर आपके काम का सराहना करेंगे। अचानक प्रमोशन पदोन्नति हो सकता है। वही स्थान पर दृष्टि पड़ने के कारण जो है केस मुकदमा से रक्षा के साथ कर्ज की मुक्ति को करवा देगा। आप चाहते हैं कि बुध के फल को बहुत ही अच्छा बनाना, 26 मई से लेकर के 3 जून तक कंटिन्यू जो है दुर्गा चालीसा का पाठ कर लीजिए। एक बार ही करिए प्रातःकाल 9 बजे से पहले, लाभ की संभावनाएं बहुत अच्छी बनेंगी। मकर लगन वाले, कुंभ लगन वाले, मात्र 9 दिनों के लिए बुध का राशि परिवर्तन आपके जीवन को बदल देने वाला रहेगा। आप किसी को दिल से पसंद करते हैं लेकिन सामने वाला कोई वैल्यू ही नहीं दे रहा था, वह प्यार करने लगेगा आपसे। इसके अलावा जो है संतान कंसीव होने के गुड न्यूज मिल जाएंगे। संतान का स्वास्थ्य खराब चल रहा था, ठीक हो जाएगा, मत घबराइए। पुरानी प्रॉपर्टी केस मुकदमा मिल जाएंगे। आपके गार्जियन आपको प्रॉपर्टी देना नहीं चाहते थे, ससुराल पक्ष वाले एलिमनी में कुछ नहीं देना चाहते थे। इसके अलावा ससुराल पक्ष से पैसे को लेकर के थोड़ा सा विवाद चल रहा था, वह समस्याएं भी दूर हो जाएंगी। विवाह के लिए अच्छे रिश्ते आएंगे, प्रेम से विवाह के योग बनेंगे, दिल से किसी को रिस्पेक्ट करने वाले रहिएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात, आय स्थान में दृष्टि पड़ने के कारण बड़े भाई बहनों के साथ में जो है चाचा वगैरह और पिता भी आपको सपोर्ट करने वाले रहेंगे। क्योंकि पंचमेश चतुर्थ के सुख के स्थान की स्थितियों को गिनते हैं तो माता के स्वास्थ्य के साथ में जो है अचानक धन और प्रॉपर्टी के योग बन सकते हैं। ना चाह के भी आपको एग्रीमेंट भी हो सकता है, परचेज भी कर सकते हैं और लोगों से रिश्ते भी बहुत ही अच्छे हो जाएंगे। फिर भी चाहते हैं कि बुध के फल को बहुत ही अच्छा बनाना, तो मात्र 9 दिनों के लिए 26 मई से 3 जून तक जो है आप कंटिन्यू गणेश जी को मिश्री का भोग लगाइए, हरी इलायची डाल करके। मीन लगन वाले, अगर आपकी बात करना चाहूं मात्र 9 दिनों के लिए बुध के राशि परिवर्तन का, तो भद्र नामक राज्यों की स्थिति उत्पन्न कर रहा है, जो निश्चित तौर पे अपनी राशि का कोई भी ग्रह शुभ फलदायी होगा। मीन लगन में बुध मार्केश होकर के प्रबल हो रहे हैं, फिर भी फिर भी शुभकारी है, क्योंकि मार्केश का प्रभाव ये दे ही नहीं सकते हैं क्योंकि 0 डिग्री का है। तो यहाँ पे क्या होगा कि विवाह के लिए उपयुक्त रिश्ते आ जाएंगे। यहाँ के लिए क्या होगा कि व्यापार नौकरी में परिवर्तन के रास्ते खुल जाएंगे। यहाँ पे क्या होगा, कोई प्रॉपर्टी खरीद के रखे थे, नीलाम होने की अवस्था में पड़ गई थी, पैसे के जुगाड़ नहीं हो रहे थे, नीलाम ना हो जाए, आ जाएगा, नीलामी से रुक जाएगा। माता का स्वास्थ्य खराब चल रहा था, उसमें सुधार हो जाएंगे। पिता से तालमेल इतने अच्छे हो जाएंगे जिसका कोई जवाब ही नहीं है। इसके अलावा धन की प्रवृत्ति स्थितियां बहुत ही जबरदस्त बढ़ेंगी। चतुर्थ स्थान संपत्ति से सुख को लेकर के भी मान सकते हैं, यानी जो प्रॉपर्टी में विवाद था उसमें सुख मिलने लगेंगे।
छोटे भाई बहनों से किसी प्रकार के विवाद थे वह ठीक हो जाएंगे। रिश्तेदारों के पास फंसे हुए पैसे, सरकार के पास फंसे हुए पैसे निकल जाएंगे। मित्रों के पास फंसे हुए पैसे मात्र 9 दिनों में आप सीधा सीधी बोलिएगा मुझे पैसे दो, क्योंकि मीन लगन वाले नहीं बोलने से तो इतना नुकसान है। जिस दिन बोलने लगिएगा उस दिन कुछ लोग तो दूर जाएंगे कुछ समय के लिए, लेकिन पुनः लौट के भी आएंगे। इसीलिए बोलता हूं दूसरों से दिल लगाइए, दिमाग मत लगाइए। दिमाग लगाना आपका काम, अगर दिमाग भी उसके अनुसार लगा लीजिएगा तो उसके दिमाग के अनुसार आप चलिएगा, जिंदगी भर रोड पर रहिएगा और जिस भर भर भविष्यवाणी सुनते रहिएगा, कुछ होने वाला तो है ही नहीं। इसके अलावा सीनियर से तालमेल में विशेष सुधार हो जाएगा। गैजेट से रिलेटेड कुछ वस्तुएं परचेज कर सकते हैं। इतने पैसे आएंगे कि आपको पैसे बचाने चाहिए। यात्रा में सावधानी रखना पड़ेगा। पत्नी से किसी प्रकार का भी कोई झूठ नहीं बोलना पड़ेगा। हालांकि नौकरी में परिवर्तन के योग भी बनते हैं। विवाह के अच्छे रिश्ते भी आने का योग दिखता है। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का लाभ भी दिखता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि आप नौकरी छोड़ के व्यवसाय करना चाहते थे, लेकिन कोई अच्छा अपॉर्चुनिटी नहीं मिलता था, कोई पार्टनर नहीं मिलता था, मिलने की संभावनाएं 1000% है। बहुत महत्वपूर्ण रहेगा आपके लिए यह बुध का राशि परिवर्तन मात्र 9 दिनों के लिए, क्योंकि 9 दिनों में इतनी हलचल जीवन में होंगे कि अचानक अचानक जो है आपके सारे काम पूर्ण होते चले जाएंगे। फिर भी चाहते हैं कि बुध के फल को बहुत ही अच्छा बनाना, तो 26 मई से 3 जून तक कंटिन्यू जो है आप लक्ष्मी चालीसा का पाठ कर लीजिए। लाभ की संभावनाएं अत्यधिक और बहुत ही लाभकारी बन जाएगा। प्रिय दर्शकों, आज मैंने 26 मई से लेकर 3 जून के मध्य में बुध का अपनी स्वयं की राशि में जो परिवर्तन हो रहा है इसका संपूर्ण विश्लेषण कर दिया हूं। उम्मीद करता हूं बताई गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। तो आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। भगवान शिव की कृपा आप हमेशा बनी रहे। धन्यवाद।